नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Indian studio में। तो दोस्तों दो अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को रिलीज हो रही है ऋतिक और टाइगर की एक्शन थ्रिलर फिल्म War, और यह फिल्म बॉलीवुड की अब तक की सबसे बड़ी एक्शन मूवी बनने वाली है। वही दोस्तों ये पहली बार है जब ऋतिक और टाइगर की जोड़ी एक साथ एक फिल्म में नजर आने वाली है। लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि फिल्म War के लिए ऋतिक ने रखी थी एक बड़ी शर्त, और वो ये कि टाइगर के ना होने पर वो इस फिल्म को नहीं करेंगे। जी हां दोस्तों, जहां एक तरफ फिल्म War में ऋतिक और टाइगर एक दूसरे पर बरसने वाले हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ऋतिक ने खुलासा करते हुए बताया कि सबसे पहले मैंने ही फिल्म के मेकर्स को टाइगर का नाम सजेस्ट किया था। जी हां दोस्तों, दरअसल हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान ऋतिक ने टाइगर पर बात करते हुए बताया कि मैं बेहद ही ज्यादा खुश हूं कि जिस इंसान को मैंने इंस्पायर किया था आज वही इंसान मुझे इंस्पायर कर रहा है। वही दोस्तों ऋतिक ने आगे बताया कि सुपर थर्टी के बाद मैं काफी ज्यादा आलसी हो गया था, मैं बस खाना खा रहा था, वर्कआउट रुक चुका था और बहुत खुश था। लेकिन फिर मैंने सोचा कि मैं वापसी कैसे करूं, और ऐसे में मुझे एक ऐसे स्क्रिप्ट की जरूरत थी जो कि एक बार फिर से मुझे फुल कॉन्फिडेंस में और एम्पावर कर सके, क्योंकि मैं काफी दर्द में था, मेरे जॉइंट्स में चोट थी और स्टिफनेस भी आ गई थी। और फिर फाइनली डायरेक्टर सिद्धार्थ आनंद ने मुझे War के लिए अप्रोच किया और मैंने इस फिल्म के लिए अपनी हामी भर दी थी, लेकिन लास्ट में एक शर्त रखी। और यह फिल्म की स्क्रिप्ट मिलने पर मैंने सिद्धार्थ आनंद और आदित्य चोपड़ा से एक ही बात कही। मैंने उनसे कहा कि मैं War तभी करूंगा जब उसमें Tiger Shroff होंगे, क्योंकि मुझे पता चल गया था कि टाइगर इकलौता ऐसा एक्टर है जो मेरे सामने खड़ा हो सकता है। और ऐसे में इस फिल्म में मैंने टाइगर के बराबर होने के लिए अपना बेस्ट दिया था, लेकिन शायद टाइगर ही हमेशा आगे रहा है। लेकिन यहां एक बात अच्छी रही और वो ये कि हम दोनों ने इस फिल्म के लिए एक दूसरे को बेहतर करने के लिए प्रेरित किया है। तो दोस्तों जहां Tiger Shroff हमेशा से ही ऋतिक के साथ काम करना चाहते थे, और वहीं दूसरी तरफ ऋतिक ने ही इस फिल्म के लिए टाइगर का नाम सजेस्ट किया था। यानी दोस्तों ऋतिक की वजह से ही हमें किसी फिल्म में पहली बार ऋतिक और टाइगर की सुपरहिट जोड़ी देखने को मिलेगी।
तो ऋतिक और टाइगर के तमाम फैंस, आप बताइए कि आप ऋतिक के इस बयान को लेकर क्या कहना चाहेंगे? जरूर शेयर कीजिए अपनी राय कमेंट सेक्शन में। और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें और बॉलीवुड के लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए Indian Studio यूट्यूब चैनल को। जय हिंद।